कुमहरन बैठी सडक किनारे लेकर दिये दोचार जाने क्या होगा अपकी करती मन में विचार याद करके आख भरा आई पिछली दिवाली त्योहार बिकना पाया आधा सामाल चड़ गया सरपोधा सोच रही है अपकी वाल दूंगी सारे कर जोताल सजा रही है सारे दिये करीने से बार बार पास से गुज़रते लोगों को देखें देखें कातर ने हार बीत जाए ना आपकी दिवाली जैसी थी पिछली बार नम्र निवेदन मित्र जनों से करता हूं मैं मनुहार मिट्टी के ही दिये जलाए दिवाली परब की बार दोस्तों मैं हुद देव सिध्धार और आप देख रहे हैं आपका यूट्यूब चैनल वेस्पा आज ये वीडियो का विशय काफी सम्मिदन शील है कि हमें ये बनाना पड़ा विशय कुछ यूँ था कि आज सुभाई एक वाक्या हुआ कि दिवाली के बजार भरने लगा है रास्तों पर आदुरिक्ता बढ़ी हैं लोग बढ़े हैं विचार बढ़े हैं लेकिन हम इस बार पर भी रौष्टी नहीं कि दिवाली क्यों मनाई जाती थी अगर आपको याद हो तो बच्पन में निबंद आता था पांचवी क्लास तक हमारे पास हिंडी में कि दिवाली का निबंद लिखता है अब दिवाली के निबंद की सबसे पहली जो लाइन होती थी वो यह होती थी अगर आपको याद हो के दिवाली हिंदू धर्व का एक राश्त्री पर्व है इसे सारे धर्व मिलके मनाते हैं हिंदू धर्व के साथ साथ लोग मिलते हैं एक दूसरे के इसलिए जाता है क्योंकि भगवान राम वनवास से अपने घर लोटे थे पूरी अयुद्ध्या के लोगों ने मिट्टी के दियों से रोशन किया वहां पर रोष्णी जगाई और दिवाली रोष्णी का पर्व भी है दिवाली रोष्णी का पर्व है, हम मानते हैं कि हमें आधुनिक होना चाहिए, हमें आगे बढ़ना चाहिए, लेकिन हम ये भी याद रखें कि पहले केवारों में जितना मुझे याद है और आपके सांद भी क्योंकि हमारा बच्पन कॉमन ही रहा होगा, हमारी घरों में इसलिए हम उन्हें दान देते थे और वो उस दान को आगे कैसे बढ़ाते थे क्योंकि वो दान नहीं दे सकते हैं इसलिए वो दिए खरीबते थे या बाजार से कोई और वस्तु खरीबते थे या घर की जालर हो या कुछ भी बहुत चोटा सामान जिससे वो अपने घर को मैं आपसे पूछने पर के मैं आपसे दिये लेना चाहता हूं तो उन्होंने मुझे बोला के मितलब तीस रुपए के दर्जन वो दिये लगभग देने की हुझे तीस रुपए आप समझ सकते हैं कि आज इस दोर में कोई बहुत बड़ा टास्क नहीं है पर मैंने उनसे बसी हुई बातों बातों में उनका दर्द पूछना चाहा और उस समय मेरे नेटर के प्रॉब्म थीसके में लाइव नहीं कर पाया नहीं तो हमारा मैंने सोचा उस सम पांच रुपए कम दे देना लेकिन इन्हें अपने घर ले जाओ यह बात शायद बताते हुए मेरा भी गलाभार आ रहा है और मैं आपसे पता पार हुआ हूं कि आप तक यह बात पहुंचानी है उसके बाद उनका नहीं मुझसे यह कहा कि यह साल भर के जो वैपार होते है जिसे गडेश जी की प्रतिमा बनाना दुरगा जी की प्रतिमा बनाना महलक्षी में प्रतिमा बनाना या महलक्षी में गडेश जी जो आते हैं और यह दिये बेचना इनसे ही इनके साल का खर्चा चलता है यही इनका व्यक्साय है और यही मैं आपसे पताना चाह रहा हूं क कि जब लौधा राजा राम अपने घर लोटे तो उन्हों रोगों में मिठाईयां बाटी खुशिया बाटी कपड़े दिए क्योंकि वो राजा थे तो अपने इस तरड की चीजि़ है लोकों में आपने तो सुना ही होगा कि बच्चे भगवान का लूप होते हैं और एक बात और जैसे कि हमारे प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि मेक इन इंडिया तो बस यह वही बात है कि हमारे देश से खरिद्दारी करें हमारे देश को बढ़ाएं चाइनीज समान से थोड़ा सा आप कटे तो कि हमारे संबंध्य जो होते हैं जमीनी स्थर्वन हमारे वो संबंध्य काम आते हैं है एपी दिवादी रिक्ते रही होगे सब्सक्राइब